सफलता, success, ये शब्द किसे नहीं पसंद और सब इसके पीछे दौड़ रहे हैं। आप सफलता पा सकते हैं अगर आप अपनी lucky direction में बैठें तो। लेकिन आपकी lucky direction कैसे जानेंगे? आपके जन्म तारीख के अनुसार जान सकते हैं आपका lucky direction. अंकों का हमारी जिंदगी में बहुत महत्व है, चाहे वो हमारा खर्चा हो या हमारी आमदनी, अगर हमारा टारगेट है या हमारे रेवेन्यू, हमें नंबर्स का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। अंकों से यानी आपके जन्म तारीख से आप जान सकते हैं अपना lucky direction कैसे। समझिए, हम दे लेते हैं नंबर वन। तो सबसे पहले बर्थ डेट्स हैं नंबर वन। नंबर वन यानी आपकी बर्थ डेट है एक तारीख या दस या उन्नीस या अट्ठाईस। अगर इनमें से कोई भी तारीख है तो आप नंबर वन पर्सन हैं, क्योंकि आप जोड़ेंगे वन प्लस नाइन होता है दस, तो ये जीरो जाएगा तो आप एक हो गए। और अगर अट्ठाईस है तो आप आठ और दो को जोड़ेंगे दस, जीरो चले गया तो एक, तो आप हो गए नंबर वन। तो नंबर वन जो लोग हैं ये सूर्य से जुड़ते हैं, यानी sun आपका planet है। आप एक्टिव रहते हैं, चाइल्ड लाइक रहते हैं, बहुत positive रहते हैं। तो आप लिख लीजिए कि नंबर वन वालों का direction है ईस्ट यानी पूर्व। दो तारीख को, ग्यारह, बीस और उनतीस। कैसे आप जोड़ेंगे दो प्लस नाइन तो हो गया ग्यारह, which is equal to two. तो इस तरह से आप जोड़ के आप देख लेंगे आपका अंक अगर दो आता है तो ये आपका जो ग्रह है वो है चंद्र। मूडी, सिंगिंग, म्यूजिक बहुत पसंद है आपको, तो आपका direction है नॉर्थ वेस्ट यानी उत्तर पश्चिम। अब है नंबर तीन, यानी आपका जन्म हुआ है तीन तारीख को या बारह या इक्कीस या तीस, तो आप हो गए नंबर थ्री। आपका direction है नॉर्थ ईस्ट यानी ईशान कोना और आपका ग्रह है जुपिटर। आपकी जन्म तारीख अगर चार है तो आप फोर नंबर होते हैं। चार पे अगर आपका जन्म हुआ है या तेरह या बाईस, आप हो गए नंबर फोर और आपका direction है साउथ वेस्ट।
ये आपका lucky direction है। घर पर या इवन आप अपने ऑफिस में साउथ वेस्ट ज्यादा यूज करें। और आपका जो planet है वो है राहु planet. अगर आपका जन्मदिन पांच तारीख को है या चौदह, फोर्टीन या तेईस, पांच नंबर की जो दिशा है, लकी वाली दिशा, वो है उत्तर दिशा और आपका जो ग्रह है वो है बुध ग्रह। तो आप वो वो अगर दिशा यूज नहीं कर सकते तो आप बुध ग्रह का मंत्र जप भी कर सकते हैं। लेकिन कहीं भी घर में आपके पास नॉर्थ का जो कोना है वहां पर बैठ के अगर आप मंत्र जाप करते हैं तो आपको उसके फायदे और भी मिलेंगे। अगर आपका जन्मदिन छह तारीख को है या फिफ्टीन, पंद्रह या चौबीस, तो आप हो गए सिक्स नंबर। आपका लकी planet यानी ग्रह है वीनस यानी शुक्र और आपकी जो direction है वो है साउथ ईस्ट। तो आपका lucky direction है दक्षिण पूर्व यानी कि अग्नि कोना। अगर आप सेवन नंबर पर बॉर्न हुए हैं या अगर सोलह तारीख को बॉर्न हुए हैं या अगर आप पच्चीस को बॉर्न हुए हैं तो आप सात नंबर हैं। अगर आपका नंबर है सात तो आपका जो ग्रह है वो है केतु और आपका lucky direction है ईशान कोना यानी नॉर्थ ईस्ट। अगर आपका जन्मदिन आठ तारीख को है या सत्रह या छब्बीस तो आपका जो ग्रह है वो है शनि, सैटर्न। अगर आप एट नंबर हैं तो आपका lucky direction है पश्चिम। अगर आप नंबर नाइन हैं, बॉर्न ऑन या अठारह या सत्ताईस, तो आप नंबर नाइन होते हैं। इससे आपका जो ग्रह है वो है मंगल यानी मार्स। अगर आप नाइन नंबर हैं तो आपका lucky direction है दक्षिण। अब आप अपना lucky direction तो जान गए हैं। आपके lucky direction में आपको बैठना है। कैसे? आपकी lucky direction आपके पीठ पीछे रहेगी और आप ऑपोजिट direction में फेस करेंगे। ऐसे बैठने से ये वाइब्रेशन आपके ऑरा के साथ मैच होके आपको और भी स्फूर्ति देगी, energy देगी और आप सोच पाएंगे क्लैरिटी से। आपके लिए एक खास wealth टिप, एक हाई बैक चेयर ले सकते हैं क्योंकि सब लोग घर से काम कर रहे हैं। हाई बैक यानी जहां पर चेयर आपकी यहां तक आती है, आपके जो ये चक्र हैं इनको सपोर्ट मिलेगा, या आपके पीछे एक दीवार हो या हाई बैक चेयर हो। हाई बैक चेयर से आपको सुपीरियर्स का, आपके टीम वर्क, सब लोगों का आपको सपोर्ट मिलेगा। प्लस आपके चक्र बैलेंस रहेंगे क्योंकि यहाँ वहां से energy अगर डिस्ट्रैक्ट करती है, आप डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे और आप राइट डिसीजन ले पाएंगे एकदम lucky direction या दिशा में बैठकर। अब वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, कहीं जाइएगा मत। आपके लिए है एक खास wealth टिप, आपके लिए एक खास health टिप।
अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं है या energy लो फील कर रही है तो आप अपने lucky direction में दस मिनट बैठिए और देखिए आपकी energy चेंज होगी। और एक तरीका है टैपिंग, जो पहले मैं आपको बता चुकी हूँ, जहां पर आप अपनी ये दो फिंगर्स से अपने कॉलर बोन को टैप करेंगे और मन में आप या मंत्र जाप करेंगे या आप डीप ब्रीदिंग करेंगे या आप अपने आप को कहेंगे I am healthy, I am happy. जब आप ऐसी सोच लेके, संकल्प लेके टैपिंग करते हैं तो आपके कॉलर बोन से नीचे की मेरिडियंस तक energy फ्लो होती है and you will feel better instantly. आपके लिए एक खास वेल टिप, इससे आप अपना लॉ ऑफ अट्रैक्शन यानी अपनी खुद की ऊर्जा भी बढ़ा पाएंगे। अगर आपके घर में छोटे से पेबल्स हैं, फिश टैंक के पत्थर हैं, क्रिस्टल है या शंख है, कोई भी एक को आप अपनाएं, अपने हाथों में पकड़े, उसे energy दे और कहिए कि you are lucky for me, तुम मेरे लिए लकी रहोगे, और फिर उसे अपनी lucky direction में रख दीजिए। ऐसा करने से उस स्टोन में भी ऊर्जा आएगी और आप जब घर के बाहर जाते हैं तब आप अपने साथ अपना लकी स्टोन या अपना लकी शेल ले जाइए। जब आप घर में वापस आते हैं तब वापस उसे अपने lucky direction में रख लीजिए। ऐसा करने से आपका लॉ ऑफ अट्रैक्शन पावर भी बढ़ेगा, आप कॉन्फिडेंस भी फील करेंगे और आप जो संकल्प ले रहे हैं कि आप हर काम में सफल रहें, ये जरूर पूरा होगा।